हे गाइस, आज हम बनाने वाले हैं medu vada. तो यहाँ पे आज मैं आपको medu vada बनाने की एकदम सटीक रेसिपी बताने वाली हूँ कि medu vada कैसे बनाया जाता है। अगर आप बिगनर्स हैं तो आपके लिए भी ये रेसिपी बहुत इजी रहेगी। तो हमने यहाँ पे उड़द दाल ली है। उड़द दाल को हमने छः सात घंटे के लिए भिगो कर रखा था और अब ये अच्छी तरीके से टूट रही है, मतलब जो ये दाल है अच्छे से फूल गई है। इसके बाद हमने यहाँ पे जार लिया है, दाल को धो लिया है हमने और यहाँ पे डाला है जिंजर गार्लिक और इसके बाद हम इसे पीस कर इसका एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। और पेस्ट तैयार करते टाइम आपको यहाँ ध्यान रखना है कि आपको इसमें एक भी पानी की बूंद नहीं डालनी है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे पेस्ट हमारा रेडी है। अगर आप इसे 20 मिनट तक रेस्ट करवाएंगे तो आपकी जो दाल है वो थोड़ी सी गीली हो जाएगी। अगर आप बिगनर्स हैं तो आपके लिए इसे हाथों से बनाना डिफ़िकल्ट होगा क्योंकि दाल जो है वो गीली हो जाती है। तो फ्रेंड्स, अगर आप चाहें तो इसे रेस्ट कर सकते हैं और नहीं लगता आपको रेस्ट करवाना तो आप इसे तुरंत भी बना सकते हैं। रेस्ट करवाने से ये होता है कि जो आपके बड़े हैं वो अच्छे स्पंजी और सॉफ्ट बनते हैं। तो हमने यहाँ पे दाल को 20 मिनट तक रेस्ट करने के लिए रखा था। जैसे कि फ्रेंड्स, साथ ही हम बनाने वाले हैं सांभर। तो सांभर बनाने के लिए हमने यहाँ पे दाल ले ली है। हमने यहाँ ली है तुअर दाल, barbatikidaal, मूंग दाल और चने की दाल। अब इसके बाद हम यहाँ पे इसमें डाल देंगे पानी और इसे भिगो कर रखेंगे 10 मिनट तक। अब हम यहाँ पे बनाएंगे सांभर। इसके लिए हमने यहाँ पे एक कुकर ले लिया है। कुकर में डाला है ऑयल। अब हम यहाँ पे डाल रहे हैं लाल मिर्च। डालने के बाद हम यहाँ पे डाल रहे हैं राई और जीरा। अब हम यहाँ पे डालेंगे एक कटा हुआ प्याज, 4 से 5 हरी मिर्च, 2 कटे हुए टमाटर। करेंगे इसे मिक्स। अब हम यहाँ पे डाल रहे हैं कटी हुई शिमला मिर्च। इसे भी हम यहाँ पे मिक्स कर लेंगे। 2 मिनट के बाद फ्रेंड्स हम यहाँ पे डाल रहे हैं लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, अमचूर पाउडर। अब डालेंगे इसमें हल्दी पाउडर, स्वाद अनुसार नमक। अब कर लेंगे इसे मिक्स। मिक्स करने के बाद फ्रेंड्स हम यहाँ पे डालेंगे पानी। अब हम यहाँ पे करेंगे गैस की फ्लेम को हाई और अब हम यहाँ पे डालेंगे कटे हुए आलू। इसके बाद फ्रेंड्स दाल भिगोकर हमने रखी थी 10 मिनट के लिए। दाल भी हमारी भीग चुकी है। इसके बाद इसे वॉश करेंगे और वॉश करने के बाद हम यहाँ पे डालेंगे दाल। अब हम यहाँ पे दाल डाल देते हैं। अब करेंगे इसको मिक्स।
अब हम यहाँ पे डाल रहे हैं आधा नींबू का रस। और अब हम यहाँ पे डाल रहे हैं दो ग्लास पानी। इसे मिक्स कर लेंगे और इसके बाद हम यहाँ पे लगाएँगे कुकर का ढक्कन और अब हम यहाँ पे इसे 10 मिनट तक होने देंगे। जैसा कि फ्रेंड्स मैंने आपको बताया कि हमने यहाँ पे दाल को 20 मिनट तक रेस्ट करने के लिए रखा था तो 20 मिनट रेस्ट करने के बाद ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और स्पंजी आपको लगेगी। और फ्रेंड्स अगर आपको इसे रेस्ट नहीं करना है और आपको सॉफ्ट चाहिए medu vada तो आपको ये करना है कि आपको इसकी फिटाई अच्छे से करनी है, कम से कम फाइव मिनट तक तो आपके जो बड़े हैं बहुत अच्छे स्पंजी और सॉफ्ट बनेंगे। और फ्रेंड्स हमने यहाँ पे इसे 20 मिनट रेस्ट कराया है तो दाल तो सॉफ्ट हो ही गई है। तो फ्रेंड्स आप जब इसे रेस्ट कराने रखेंगे और इसके बाद इसे यूज़ करते हैं दाल को तो आपके जो बड़े हैं स्पंजी और स्मूथ और सॉफ्ट तो रहेंगे, साथ में इसमें क्रिस्पीपन जो आएगा वो बहुत अच्छा रहेगा। फ्रेंड्स हमने यहाँ पे डाला है थोड़ा सा अनियन और ग्रीन चिली। आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं और आपको डालना है तो आप इसे डाल भी सकते हैं। और इसके बाद हम यहाँ पे डाल रहे हैं स्वाद अनुसार नमक। और अब हम यहाँ पे इसे इस तरीके से मिला लेंगे। और फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने आपसे पहले कहा, फिटाई तो देखिए, फिटाई कुछ इस तरीके से हम इसकी करते हैं हाथों से अपने। अब फिटाई करने के बाद हमने यहाँ पे ले लिए हैं एक कटोरे में पानी और साइड में ले लिया है मेंदू वड़े का बैटर। तो अब देखिए हमने हाथों में लगाया है थोड़ा सा पानी और कुछ इस तरीके से बैटर को लिया है और इसे हम शेप दे देंगे और बीच में करेंगे कुछ ऐसा होल। और इसके बाद हमने यहाँ पे एक कढ़ाई ली है, कढ़ाई में ऑयल हो गया है हमारा मीडियम गर्म और इसके बाद हमने यहाँ पे डाल दिया है मेंदू वड़े। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने एकदम हल्के हाथों से मेंदू वड़े को कढ़ाई में डाला है। तो ऐसे ही हम सारे मेंदू वड़े बनाकर डालेंगे। कुछ ऐसे आपको धीरे से छोड़ना है और गैस की फ्लेम को आप लो कर लीजिएगा जब आप इसमें मेंदू वड़े डालेंगे। और हमें यहाँ पे गैस की फ्लेम को मीडियम ही रखना है ताकि जो मेंदू वड़े हैं वो अच्छे तरीके से अंदर से भी फ्राई हो जाएं। अब आप यहाँ पे देखेंगे कि जो medu vada है ये हल्का गोल्डन ब्राउन हो गया है, तो अब हम यहाँ पे इसे पलट देंगे। फ्रेंड्स, जैसे कि हम हाथ से बना रहे हैं तो हाथ से थोड़ा बहुत शेप तो चेंज होता ही है, लेकिन आप जब इसे पलटेंगे तो आप देखेंगे कि ये कितने अच्छे और medu vada के जैसे बने हैं, एकदम चिकने। देखिए मैं आपको इसे उठाकर बता रही हूँ। और ऐसे ही हम इसे अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। हमें यहाँ पे गैस की फ्लेम को लो कर लेना है ताकि जो मेंदू वड़े हैं वो अंदर से भी अच्छी तरीके से पक जाएं। और आप और जब ये लो फ्लेम में हल्के हल्के गोल्डन ब्राउन हो जाएंगे तो हम लास्ट में गैस की फ्लेम को हाई कर लेंगे एक मिनट के लिए, ताकि इसमें थोड़ा क्रिस्पीपन आ जाए और इसे अच्छा कलर भी मिल जाए।
ऐसे हम यहाँ पे सारे मेंदू वड़े को फ्राई कर लेंगे। अब फ्रेंड्स यहाँ पे हमारे सारे मेंदू वड़े बनके एकदम तैयार हो गए हैं। तो अब हमारे यहाँ पे बनके सांभर भी एकदम रेडी है। देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे सांभर निकाल लिया है। अब हम यहाँ पे आपको मेंदू वड़े तोड़कर दिखाएंगे कि ये कितने अच्छे क्रिस्पी और सॉफ्ट बने हैं। आप भी इसी तरीके से बनाइए, खाइए और ट्राई कीजिए। मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। नीचे दिए गए हुए बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कीजिएगा ताकि आपको आने वाले और वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिल सके। Thank you friends.